राधे राधे, जय श्री कृष्णा। विषकन्या योग के समाधान। विष योग वाली कन्या अगर कुछ उपाय कर ले तो उन्नति के शिखर पर पहुंचने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता। सूर्य उदय से पहले या सूर्य उदय के समय पीपल और खेजड़ी के वृक्ष की पूजा करनी चाहिए। उनको वहाँ अलसी के तेल का दीपक जलाना चाहिए और अपनी आयु की गिनती के अनुसार वृक्ष पर कच्चा सूत या धागा लपेटें और उतनी ही परिक्रमा लगाएं। जन्मवार अर्थात जन्म वाले वार को या फिर मंगलवार को अपनी आयु के बराबर गिनकर किशमिश लें, उसकी माला बनाएं और दुर्गा माँ की मूर्ति पर पहनाएं। ध्यान रहे, दुर्गा माँ शेर पर बैठी हुई हो तो बहुत अच्छा माना जाता है। मंगलवार को आयु के अनुसार अर्थात उस समय आपकी जितनी आयु है उतनी ही लौंग की माला बनाएं और बहते जल में उसे तिराएं। मंगलवार को काले बैल को गुड़ खिलाएं। इसके अलावा मंगलवार और शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा करें, लेकिन ध्यान रहे यह सुबह नौ बजे से पहले और शाम को संध्या के समय पूजा करनी चाहिए, इसका ज़्यादा फल मिलता है। इसके अलावा विषकन्या योग वाली लड़कियों को विवाह से पहले घट विवाह जरूर करवाना चाहिए, जिससे कि उनका वैवाहिक जीवन सुख में बीतता है। घर में विष योग वाली कन्या का जन्म आपके पूर्व जन्मों के किए हुए प्रारब्ध का फल होता है। इसे कन्या का दोष कभी भी नहीं समझे। कन्या को कभी भी ना कहें तुम विषकन्या हो, क्योंकि इसमें उस बच्ची का कोई दोष नहीं है। ये हमारे पूर्व जन्म के प्रारब्ध का फल होता है, इसलिए कन्या को कभी बोझ ना समझें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद।